तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे हाशी रामा सेंजु के बारे में हाशी रामा सेंजु क्लैन के मेंबर थे और वक्त के साथ अपने क्लैन के लीडर भी बनते हैं और उनके पावर्स की वज़े से सभी लोग उन्हें गौड ओफ शिनोबी का नाम देते हैं वो अपने बच्पन के दोस्त मादारा उचीहा के साथ हिडन लीफ विलेज को बनाते हैं और हाशी रामा को विलेज का लीडर भी बनाया जाता है और वो लीफ विलेज के सबसे पहले होकागे बनते हैं हाला कि वो अपने लाइफ टाइम के दौरान पीस हासिल नहीं कर पाए जो कि उनका सपना था लेकिन उनकी लेगेसी उनके इस इच्छा के साथ उनके मरने के बाद भी शिनोबी सिस्टम को बनाती है हाशी रामा का जन्म वारिंग स्टेट्स पीरियट के दौरान हुआ था और वो अपने चारो भाईयों में सबसे बड़ा था हाशी रामा और उनके भाईयों का बचपन बैटल फिल्ड में अपने राइवल उचीहा क्लैन के साथ लड़ते हुए बीता हाशी रामा की मुलाकात अपने उमर के बच्चे से होती है जिसका नाम मादारा होता है और जल्द ही दोनों की दोस्ती अच्छी होने लगती है वो हर चीजों में एक दूसरे से कॉमपर्टीशन करने लगे जिसमें हाशी रामा हमेशा जीतता है हाशी रामा को ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि बच्चों को वार में लड़ने भेजा जाए इससे सिर्फ जाने जाती हैं और इससे उचीहा और सेंजु क्लैन के बीच दुश्मनी और बढ़ रही है अपने दो भाई कावारामा और इतामा के मरने के बाद हाशी रामा अपने आखरी भाई तो भी रामाक से कहता है कि उन्हें एक नए शिनोबी सिस्टम की जरूरत है जिसे वो बच्चों के डेथ को रोक सके और इसके लिए उन्हें उचीहा और सेंजु क्लैन का अलायंस बनाना पड़ेगा हाशी रामा की तरह मादरा भी एक शिनोबी था जिसने अपने भाईयों को लड़ाई में खो दिया इसलिए दोनों मिलके एक ऐसी जगा बनाने की सोचते हैं जहां उनके जैसे बच्चों को एक दूसरे से लड़ना ना पड़े और जहां उनके भाई सेफ रह सके प्रिकॉशन के तौर पर दोनों एक दूसरे से अपने फैमिली नेम्स को छुपाए रखते हैं पर वक्त के साथ दोनों को समझ आ जाता है कि मादारा उचीहा क्लैंसे है और हाशी रामा सेंजु क्लैंसे है और एक दूसरे को मारना ही उनका काम है चाहे वो कितने भी अच्छे दोस्त क्यों ना हो पर हाशी रामा अपने दोस्त को ना मारने का डिसाइड करता है पर मादारा उनके दोस्ती को खतम कर देता है ये कहते हुए कि हाशी रामा का पीसफुल वर्ल्ल बनाने का सपना कभी पूरा नहीं हो सकता जिसके बाद मादारा हाशी रामा एक दूसरे सेव बैटल फील्ड में लड़ने लगे हाशी रामा मादारा को मारने के लिए कभी राजी नहीं हो पाता है क्योंकि वो उसे अब भी अपना दोस्त मानता है और मादारा हमेशा हाशी रामा से हारता है वक्त के साथ हाशी रामा और मादारा अपने अपने क्लाइन के लीडर्स बनते हैं हाशी रामा के लीडर्शिप और पावर्स की मदद से सेंजु क्लाइन उचिहा क्लाइन को हराने लगा और एक ऐसा टाइम आता है जब मादारा और इजुना भी उनसे हार जाते हैं हाशी रामा मादारा को अलाइंस बनाने के लिए ओफर करता है ताकि वो अपने इस लड़ाई को हमेशा के लिए एंड कर सके और अपने बच्पन के सपने को पूरा कर सके पर मादारा मना करके अपने जखमी भाई को लेकर वहां से चला जाता है पर उचीहा क्लैन की कुछ मेंबर्स हाशी रामा के ओफर को एकसेप्ट कर लेते हैं मादारा के भाई इजुना की मौत हो जाती है और गुस्से में मादारा एक फैनल अटैक करता है हाशी रामा और सेंजु क्लैन पर लेकिन वो बुरी तरह से हार जाता है तो भी रामा मादारा को मारने के लिए आगे बढ़ता है पर हाशी रामा उसे रोक लेता है और मादारा के कहने पर उसे यकीन दिलाने के लिए हाशी रामा खुद को मारने के लिए मान जाता है पर मादारा हाशी रामा के गेश्चर को देख कर शौक हो जाता है और अलाइंस बनाने के लिए मान जाता है सेंजू, उचीहा और भी बहुत से क्लैन एक साथ अलाइंस बनाकर एक विलेज बनाते हैं जहां पच्चों को एक दूसरे से लडने की जरुवत नहीं है हाशी रामा और मादारा अपने बचपन के बातों को याद करते हुए विलेज का नाम विलेज हिडन इन दे लीव, हिडन लीव विलेज रखते हैं हाशी रामा और मादारा के विलेज को देखते हुए बहुत से क्लैन मिलकर अपने अपने विलेजेस बनाने लगते हैं हाशी रामा चाहता था कि मादारा विलेज का लीडर और प्रोडक्टर होकागे बने पर दोभी रामा के कहने पर होकागे बद के लिए इलेक्शन हुआ और सभी ने हाशी रामा को होकागे elect किया जिसके बाद हाशी रामा ये चाहने लगा कि मादारा उसके साथ एक भाई जैसा रहे और उसके साथ काम करें जिससे विलेज के लोगों में उसका image अच्छा हो जाए जिससे वो 2nd होकागे बन सकता है पर मादारा को पता था कि सेकेंड होकागी की जगा तो भी रामा को मिलेगा जो उचिहा क्लैन के लिए सही नहीं रहेगा मादारा विलेज को छोड़ कर चला जाता है जिसके बाद वो विलेज पर कई बार अटैक्स करता है मादारा एक आखरी बार नाइन टेल डेमन फॉक्स के साथ हाशी रामा से लड़ने आता है नाइन टेल्स की पावर्स और हाशी रामा को उसे पकड़ने की कोशिश में काफी तबाई हो जाती है लडाई करते हुए दोनों बहुत ठक जाते हैं मादारा अपने शारिंगन को भी एक्टिव नहीं रख पाता है हाशी रामा उसे पूरी लड़ाई के दौरान बात करने की कोशिश करता है पर मादारा उसे ज़्यादा जवाब नहीं देता है हाशी रामा अपने कलोन को उसकी जगा ले आता है और मौका देखकर मादारा पर पीछे से स्टैप कर देता है और मादारा की मौत हो जाती है तोबी रामा मादारा के बॉड़ी को सीक्रेटली चुपा देता है हाशी रामा की वाइफ मीतो उजुमा की नाइन टेल्स को अपने अंदर सील कर लेती है ताकि वो उसके powers को कोनहा के benefits के लिए use कर सके धीरे धीरे चीजे थोड़ी normal होने लगी हाशी रामा तोबी रामा के एक student को train भी करता है हिरुजान सारू तोबी हाशी रामा को अपनी पोती सुनाडे को spoil करने का मौका भी मिलता है वो इस scroll of seals वो किन्जूसू जिसकी जरूरत अब किसी को नहीं है उसे छुपा कर लॉक कर देता है लेकिन जिस पीस को बनाए रखने के लिए हाशी रामा चाहता था वो अब तूटने लगती है उसे मारने के लिए hidden waterfall village काकुजू को भेजते हैं जो हाशी रामा से हार जाता है और ऐसे ही धेर सारी लड़ाई फिर से शुरू होने लगती है आशी रामा कागे समिड में जाता है ताकि वो पकड़े हुए टेल बीस को ओफर कर सके जिसे दूसरे village का डर खतम हो सके लेकिन cooperation उतना आसान नहीं था जितना हाशी रामा ने सोचा था तो भी रामा टेल बीस के exchange में पैसे मांगता है पर फर्स्ट काजिकागे उनके ओफर को political benefit कहते हुए मना कर देता है जिससे उन सब के बीच अनबन और बढ़ जाती है हाशी रामा सबसे कहता है कि ये agreement temporary हो सकता है लेकिन इससे future generation को फाइदा होगा पर कोई भी राजी नहीं होता है और हाशी रामा का पीस लाने का सपना उसके मरने तक पूरा नहीं होता है लेकिन मरने से पहले वो तोबी रामा को होकागे बनाता है और उसे उचीहा को mistreat करने से भी मना करता है hidden leaf village पर औरोची मारू के attack के दौरान औरोची मारू, हाशी रामा और तोबी रामा को उसके teacher हिरुजान सारू टोबी से लड़ने के लिए reanimation जूत्सू से समन करता है तोबी रामा ये realize करता है कि उन्हें impure world reincarnation से जिन्दा किया गया है इसलिए अब उन्हें हिरुजान से fight करनी पड़ेगी औरोची मारू उनके personalities को suppress करता है और उनसे attack करवाता है हिरुजान को तोबी रामा और हाशी रामा के coordinated attack की वज़े से उनसे लड़ने में काफी मुश्किल होती है और उसके attacks के बाद भी तोबी रामा और हाशी रामा के body वापस regenerate हो जाती है हिरुजान समझ चुका था कि उरोची मारू को मार कर भी impure world reincarnation जूत्सू बंद नहीं होगा हिरुजान अपने दो shadow clones बनाता है और dead demon consuming seal की मदद से हाशी रामा और तोबी रामा के souls को शीनी गामी को देकर seal कर देता है 4 shinobi world war के दोरान सास के उचिहा के कहने पर और उची मारू first four Hokages को reincarnate करता है हाशी रामा और तोबी रामा मिनातो को देख कर खुश हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि उनका village अब भी ठीक है और हाशी रामा ने ऐसा कुछ भी expect नहीं किया था हाशी रामा मिनातो से पूछता है कि फिप होकागे कौन है और अपनी पोती सुनाडे का नाम सुनकर हाशी रामा घबरा जाता है सास के सभी होकागे से village के history और उचीहा क्लैन के बारे में पूछता है हाशी रामा समझ जाता है कि तोबी रामा ने उसकी बात नहीं मानी जिससे उसे गुस्सा आने लगता है तोबी रामा सास के को मारने के लिए prepare होता है पर हाशी रामा उसे रोक लेता है और उची मारू सभी होकागे से को current situation के बारे में बताता है for shinobi war और reincarnated मादारा उचीहा के बारे में भी बताता है तोबी रामा कोनोहा forces की help करने के लिए हाशी रामा से कहता है और उची मारू हाशी रामा से कहता है कि impure world reincarnation के control से वो खुद को free कर सकता है पर हाशी रामा रुख कर सासके को village और अपने history के बारे में बताता है कि कैसे उसने और मादारा उचीहा ने मिलकर leave village को बनाया peace लाने के लिए हाशी रामा इताची के बारे में जानने के बाद उसे खुद से बड़ा shinobi का दरजा देता है और सासके हाशी रामा के बातों को सुनने के बाद ये decide करता है कि वो hidden leave village को destroy नहीं करेगा जो मादारा करना चाता है जिसके बाद हाशी रामा और सभी होकागेस allied shinobi forces की help करने जाते हैं जो ten tail से लड़ रही होती है हाशी रामा मादारा के plan को जानने के बाद घबराता है और ये समझ नहीं पाता है कि उनके last fight के बाद भी मादारा जिंदा कैसे बज़ गया बैटल फील्ड में पहुँचने के बाद मादारा excite होकर हाशी रामा को fight करने के लिए challenge करता है पर हाशी रामा मादारा को वेट करने कहता है सेज मोट के साथ हाशी रामा सेज आर्ट गेट अफ दे ग्रेट गॉड की मदद से टेन टेल्स को पकड़ लेता है और बाकी होकागेश उसके चारो तरफ बैरियर क्रियेट कर देते हैं हाशी रामा अपने पांच वुड क्लोन्स बनाता है जिन मेंसे चार क्लोन्स एलाइड फोर्सेस को टेन टेल्स से लड़ने में हेल्प करते हैं और एक क्लोन मादारा से लड़ने जाता है पर मादारा हाशी रामा के वूड क्लोन से लड़ने में इंट्रेस्टेड नहीं होता है पर क्लोन के इंसिस्ट करने पर वो उसे आसानी से हरा देता है और रियल हाशी रामा का वेट करता है जब ओबितो उची हा टेंटेल्स के उपर आता है तब हाशी रामा समझ जाता है कि मादारा ओबितो को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है हाशी रामा तुरत ही अपने छे वुड क्लोन्स को मादारा को रोकने के लिए भेजता है पर ओबितो मादारा को रेजिस्ट करते हुए 10 टेल्स को अपने अंदर सील कर लेता है और उसका जिनजूरी की बन जाता है और अपने नए पावर्स के साथ ओबितो बैरियर को हटा देता है और हाशी रामा के क्लोन को डिस्ट्रॉई कर देता है पर डिस्ट्रॉई होने से पहले वो ओबितो को रिस्ट्रिंड कर लेता है और तोबी रामा एक्स्प्लोजिव टैक से ओबितो पर अटैक करता है मादारा हाशी रामा को लड़ने के लिए इंसेस्ट करता है हाशी रामा मादारा को और वेट करने कहता है पर मादारा हाशी रामा से लड़ने लगता है हाशी रामा के क्लोन्स एलाइट फोर्सेस की हेल्प करते हैं ओबितो के Ten Tails Tree को बनाने के बाद माधारा हाशी रामा को Infinite Sukuyomi के बारे में बताता है इसके बारे में सब को बताने के लिए हाशी रामा का एक कलोन इनो यामनाका की मदद से सभी से टेलीपैथिकली कनेक्ट होता है अपने Grand Daughter Sunade को हेलो करने के बाद हाशी रामा सभी अलाइट फोर्सेज के शिनोबीस को मेसेज बताता है हाशी रामा सभी को अपने फुर्स्ट कागे समीट के बारे में बताता है और उन्हें मोटिवेट करता है और आखिर में वो लोग ओबितों को हरा देते हैं ओरिजिनल हाशी रामा मादारा को मल्टिपल गेट ऑफ ग्रेट गॉड और वुड ड्रैगन से पकड़ता है नारुटो मादारा को सील करके वार को खतम करने के लिए आता है पर ऐसा कुछ होने से पहले मादारा ब्लैक जिस्सू की मदद से ओबितों से खुद को सामसारा हेवेनली लाइफ टेकनीक से जिन्दा करवा लेता है जिसके बाद मादारा अपने फुल पावर्स का यूज करके फ्री हो जाता है और चाकरा रिसीवर से हाशी रामा को इमोबलाइस कर देता है मादारा अपने विजन को कमपनसेट करने के लिए हाशी रामा के सेंजूसू चाकरा को एब्सॉप कर लेता है जिससे उसके sensory skills बढ़ जाते हैं ताकि वो बिना vision के लड़ सके और मादरा वहां से जाने से पहले हाशी रामा से कहता है कि जिस piece के बारे में वो लोग बात किया करते थे वो उसे हासिल करने जा रहा है सासके मादरा को रोकने जाता है हाशी रामा सासके को एक जूसू बताता है जो उसके सेंजूसू चाकरा को कैंसल कर सकता है सासके हाशी रामा से पूछता है कि वो उस पर भरोसा क्यों कर रहा है हाशी रामा सासके को बताता है कि सासके मादरा के छोटे भाई इजूना की तरह जिसे देखकर मादारा को उसे रोका जा सकता है पर आकिर में सास के फेल हो जाता है और मादारा infinite सुक्योमी में सभी लोगों को डाल देता है Reincarnated Hokages को छोड़ कर और सभी को God Nativity of a World of Trees में पकड़ लेता है कुछ वक्त बाद हाशी रामा पर लगे चाकरा रिसीवर्स डिसेपेर होने लगते हैं और हाशी रामा दूसरे हुकागेस से मिलता है और सभी को इंफिनिट सुक्योमी से बाहर निकालने के लिए सोचता है तभी उनके पास सेज ओफ दी सिक्स पास की स्पिरिट आती है जो उनकी मदद मांगते हैं और उनकी मदद से वो टीम सेवन, मादारा और सभी टेल बीस को वापस रियल वर्ल्ड में समन करते हैं हाशी रामा मादारा के पास जाता है जो बस मरने ही वाला होता है मादारा अपने आखरी पलों में हाशी रामा से माफी मांगता है और उसे कहता है कि उसका idea of peace सही था और वो गलब हाशी रामा मादारा को माफ कर देता है और उसे कहता है कि वो दोनो war buddies हैं जिसके बाद मादारा की मौत हो जाती है Sage of the Six Pass हाशी रामा और सभी हुकागिस के soul को pure world वापस भेज देते हैं हाशी रामा नारुटो और सासके को लग विश करते हैं बात करे हाशी रामा की लगसी की तो सिर्फ हाशी रामा ही थे जो वूड रिलीज, सेल्फ हीलिंग और टेल बीस को कंट्रोल करने की abilities रखते थे इसलिए उनके मरने के बाद भी उनके DNA से बहुत से experiments किये गए और उची मारु ने हाशी रामा सेल्स से बने soldiers बनाने के लिए experiments किये जिसमें यामा टो आखरी survivor बचता है और उची मारु डांजो पर भी experiment करता है और उसे हाशी रामा सेल्स देता है मादारा उचीहा ने भी हाशी रामा के DNA की मदद से अपने powers बढ़ाई और हजारों की तादाद में माइंडलेस हाशी रामा के कलोन वाइट जसू आर्मी को बनाया हाशी रामा की लगसी का सबसे बड़ा हिस्सा Will of Fire है जो उनके मरने के बाद भी सभी कोनोहा निंजा इनहेरिट करते हैं और होकागे भी सिर्फ उन्ही को बनाया जाता है जो Will of Fire को इनहेरिट करते हैं वक्त के साथ Will of Fire को उचिया क्लैन के मेंबर्स भी इनहेरिट करते हैं जैसे की इताची और सिजूई तो दोस्तो ये थी कहानी हाशी रामा सेंजु की नारूटो और नारूटो शीफू डैंसे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें ऐसी और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर दिखाएं वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बिल को ओन करना ना भूले तब तक के लिए बाई मिलते हैं अगली वीडियो में